Hello everyone, last lecture में बेटा मैंने आपको ये होमवर्क दिया था मिड निकालने के लिए। आई होप आप लोगों ने थोड़ा सा सोचा होगा। मैं फटाफट से आपको थोड़ी सी थ्योरी बताता हूँ, फिर मैं आता हूँ अपनी बात पे। देखो बेटा, सबसे पहली प्रॉब्लम जो Linked List में है ना मिड निकालने में जो आप फेस कर रहे होगे वो ये है कि हमारे को इसका साइज ही नहीं पता। ठीक है, अगर इसका साइज पता होगा तभी तो मैं उसका मिड निकालूंगा ना। एरे में ऐसा चक्कर नहीं था। एरे याद होगा आपको, हम उसको बोलते हैं बेटा static data structure. Static data structure कहने का मतलब क्या है कि हम सबसे पहले उसका साइज देते हैं और उसके बाद उसकी मेमोरी एलोकेट होती है और वो रन टाइम पे, अ, एक्सपेंड नहीं हो सकता, ना ही एक्सपेंड हो सकता है ना ही श्रिंक हो सकता है। उसका साइज कम ज़्यादा, मतलब सिंपल भाषा में बोलूँ तो उसका कम ज़्यादा हम साइज नहीं कर सकते रन टाइम पे, है ना, ये हमारे को पता है। और पहले साइज देना ही पड़ेगा, उसके बिना तो आपको पता है उसकी मेमोरी नहीं एलोकेट होनी। अ, और एरे का <clears throat> ठीक है, और ज़्यादा नहीं मैं अभी बा-, की बाद में बोलूँगा। हाँ आगे आओ। और Linked List में क्या खास बात है, Linked List बेटा याद रखना है आपको एक, ये एक डायनेमिक डेटा स्ट्रक्चर है। डायनेमिक डेटा स्ट्रक्चर कहने का मतलब क्या है कि हमारे को इसका साइज देने की जरूरत नहीं है। आ, हम स्टार्टिंग में स्टार्ट मतलब, अ, बिना साइज दिए भी हम Linked List डिफाइन कर सकते हैं, है ना। हमारे को पहले नहीं बोलना कि इसके अंदर 10 नोड होंगे, 20 नोड होंगे एंड सो ऑन, हमारे को कुछ कहने की जरूरत नहीं है, हम सीधा स्टार्ट हो जाएंगे। और रन टाइम बेसिस पे हम इसके अंदर नोड्स ऐड कर सकते हैं। I hope आपको पता होगा, हम तो, अ, प्रोग्रामिंग में ये सब लिखते ही थे, है ना। रन टाइम में हम लोग ऐड कर सकते हैं नोड्स को, डिलीट कर सकते हैं एंड सो ऑन। मतलब ये एक्सपेंड भी कर सकती है और श्रिंक भी कर सकती है। तो मतलब मोटी-मोटी बात क्या है कि जब भी हमारे पास Linked List होती है, मैंने आपको एक लाख एक बार पहले भी बताया है, उसका सिर्फ पॉइंटर गिवन होता है हमारे को, pointer to the first node, बस। इसका मतलब है Linked List गिवन। एरे में हमारे को पूरा एरे होना चाहिए और वो कंटिन्यूअस लोकेशन पे होता है, Linked List कंटिन्यूअस लोकेशन पे भी नहीं होती, ये हमारे को सब पता है। ठीक है, तो मतलब सबसे बड़ी जो मुसीबत आ रही है हमारे सामने वो ये आ रही है कि हमारे को Linked List का साइज ही नहीं पता। अगर साइज पता हो तो मैं आधा कर जाऊंगा। तो मतलब सिंपल भाषा में अगर मैं बोलूं तो मेरे को एक लूप चलानी पड़ेगी और हम उसमें एक काउंटर ले लेंगे और वो उसको हम इंक्रीमेंट करते जाएंगे जैसे जैसे नोड पे आगे आगे बढ़ते जाएंगे। तो मतलब सबसे पहला स्टेप क्या होना चाहिए प्रोग्राम के अंदर, काउंट द नोड्स। ठीक है, काउंट द नोड्स, और उसके लिए हम क्या लगाएंगे, एक लूप लगाएंगे, नोड की गिनती होगी। उसके बाद स्टेप नंबर 2 में क्या करेंगे, उस काउंट को क्या कर देंगे, आधा, जो भी काउंटर की वैल्यू होगी उसको आधा कर देंगे और वहां तक लूप चला के आगे आगे बढ़ते जाएंगे Linked List में। ठीक है, तो स्टेप नंबर थ्री, थ्री में हम क्या करेंगे, एक और लूप चलाएंगे और वो काउंट बाय 2 तक चलेगी, काउंट बाय 2 तक चलेगी और हम, अ, जो भी जहां पे भी हम, हमारा काउंट, अ, वैल्यू खत्म हो जाएगी तो हम वो जो जिस भी नोड पे हम खड़े होंगे उसको रिटर्न करा देंगे। ठीक है, मतलब रिटर्न एड्रेस कर देंगे।
आई होप थोड़ा थोड़ा आपको समझ में आएगा। मैं अभी डिटेल में जाऊँगा, टेंशन मत लो, बट बेसिक कहानी आपको समझ में आ चुकी है। क्या करना है बेटा, एक एक करके नोट गिनो पहले तो, सिंपल भाषा में। जब साइज नहीं पता तो क्या करें भाई, एक एक करके नोट गिननी पड़ेगी। गिनने के बाद जितना भी काउंट है तुम्हारा उसको आधा कर देना। आधा करने के बाद एक, एक और लूप चलाना, और फिर जब हमारा काउंटर खत्म हो जाएगा तो हम रिटर्न करा देंगे एड्रेस। ठीक है, अभी और डिटेल में जाते हैं, है ना, एक एक करके चीजों को समझेंगे और करेंगे। आओ भाई आओ, अपनी बात पे आओ। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं भाई। ठीक है, हम्म, तो ये एक, एक सिंपल तरीका है। उसके बाद एक बढ़िया तरीका भी दिखाऊँगा। अभी तो मैं बिल्कुल नाइव अप्रोच दिखा रहा हूँ। नाइव अप्रोच मतलब बिल्कुल सिंपलेस्ट अप्रोच क्या है कि, अ, नोट्स गिनो, आधे तक चले जाओ। हाँ जी, तो सबसे पहले कहानी क्या होनी चाहिए, जैसे सपोज कर लो ये हमारे पास लिंक लिस्ट गिवन है, ठीक है, this is the link list given to us. अच्छा जी, और हेड हमारा यहाँ पे पॉइंट कर रहा है, ठीक है। अच्छा, तो हेड यहाँ पे है और हम क्या करेंगे, जैसे मिड फाइंड करना चाहते हैं तो स्ट्रक्ट नोड से, अब मैं एस से रिप्रेजेंट कर देता हूँ क्योंकि, अ, S mean start, start node है ना, तो जहाँ पे हेड पॉइंट कर रहा है वहीं पे एस पॉइंट कर रहा होगा। और अब मैं क्या करता हूँ कि, अ, जब तक एस हमारा, अब देखो तरीके बहुत सारे हैं करने के, हमारे को बेसिक क्या करना है, एस को आगे आगे बढ़ाते जाएँगे, बढ़ाते जाएँगे, बढ़ाते जाएँगे, साथ साथ एक काउंटर ले लेंगे, काउंटर की वैल्यू हम इंक्रीमेंट करते चले जाएँगे। तो अब आप बिल्कुल कॉमन सेंस से बताओ, इनिशियली मैं काउंटर की वैल्यू क्या लेकर के चलूं, सी, सी ले लेता हूँ, count is equal to initially zero ले लेता हूँ, है ना, क्योंकि अभी तक मैंने एक भी नोट नहीं देखी। जब नोट देखता जाऊँगा आगे आगे बढ़ता जाऊँगा। तो अब लूप चलाएँगे हम वाइल। अब यहाँ पे थोड़ी सी है दिक्कत कि S is equal to null करें या इसका नेक्स्ट नल करें, क्या करें क्या ना करें, वो भी मेरे को समझ नहीं आ रहा। मैं अभी यहाँ पे छोड़ देता हूँ दो मिनट के लिए। हाँ, लेकिन इतना पता है मैं S is equal to S का नेक्स्ट करूँगा, है ना, और करने के बाद हम काउंटर की वैल्यू इंक्रीमेंट मारेंगे, सी प्लस प्लस करेंगे। बोलो बेटा, ये बात पकड़ में आ रही है कि नहीं? लूप की ये कहानी होगी। अब यहाँ पे मेरे को टर्मिनेशन कंडीशन ढूंढनी है कि क्या होनी चाहिए, मैं आपके सामने ढूंढता हूँ, कोई दिक्कत ही नहीं है। हाँ जी, तो सबसे पहले ऐसे यहाँ पे खड़ा था, तो अब आप बोलोगे फिर इधर आ जाएगा, फिर इधर, फिर इधर, फिर इधर। तो जब, अ, ये बात ध्यान रखो, मैं कर क्या रहा हूँ, S is equal to S का कर रहा हूँ, मतलब अगली नोड पे आता हूँ और पिछली की गिनती कर रहा हूँ, है ना। इनिशियली मैंने काउंट की वैल्यू जीरो ली है, तो जब मेरा एस यहाँ पे खड़ा होगा, देखो मैंने एस is equal to S का नेक्स्ट कर लिया, फिर मैंने एक इंक्रीमेंट मारा काउंट को, मतलब काउंट ने एक, एक नोट देख ली, हमने ऐसे बोलेंगे कि हमने एक नोट देख ली, तो काउंट की वैल्यू वन हो गई। फिर एस इधर आएगा तो हम बोल देंगे कि काउंट की वैल्यू टू हो चुकी है, फिर एस इधर होगा तो हम बोल देंगे काउंट की वैल्यू थ्री हो चुकी है, फिर एस इधर आएगा तो हम बोल देंगे काउंट की वैल्यू फोर हो चुकी है, फिर अल्टीमेटली एस को इधर आना पड़ेगा, तब मैं बोलूँगा ना काउंट की वैल्यू फाइव हुई है। बात समझ में आ रही है मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ? बिल्कुल ऑब्वियस है बेटा, ये छोटी छोटी बाउंड्री वैल्यू एनालिसिस आपको करने आनी चाहिए। छोटी छोटी अगर ये सब चीजें आती है ना तो आप काम कर पाओगे। मैं आपको बार बार बताता हूँ, programming is nothing but loop. जिसको लूप ढंग से चलानी आती है समझ लो उसको प्रोग्रामिंग आ चुकी है, कुछ भी नहीं है। दोबारा से बोलता हूँ, मेरा इनिशियली एस यहाँ पे खड़ा था, ठीक है, एस मेरा यहाँ पे खड़ा था और मैंने काउंटर की वैल्यू जीरो ले रखी है।
अब मैं, मेरे को कंडीशन नहीं समझ आ रही वाइल लूप में क्या लगाऊँ, मैं क्या कहता हूँ S is equal to S का नेक्स्ट, मतलब आगे एस इधर खड़ा हो जाएगा, आके यहाँ से हट जाएगा, और काउंटर की वैल्यू मैंने एक इंक्रीमेंट कर दी, तो मतलब काउंटर की वैल्यू वन हो गई, ठीक है। तो मतलब एस जब यहाँ पे खड़ा है तो आपने काउंटर की वैल्यू वन करी है, फिर एस यहाँ पे आएगा तो आप बोलोगे काउंटर की वैल्यू टू हो चुकी है, फिर एस यहाँ पे आएगा तो काउंटर की वैल्यू थ्री हो चुकी है, फिर एस यहाँ पे आएगा तो आप बोलोगे काउंटर की वैल्यू फोर हो चुकी है। अल्टीमेटली एस को यहाँ पे लाना पड़ेगा, आगे लाना पड़ेगा, तब आप बोलोगे काउंट की वैल्यू फाइव हुई है। तो ऑफकोर्स अब आप क्या बोलोगे, S is not equal to null, ठीक है। तो S is not equal to null के लिए सब बातें मैंने आपको लास्ट लेक्चर में समझाई थी। हम बढ़िया शॉर्टकट सीधा क्या लिखेंगे, वाइल एस, ठीक है। जब तक एस है तब तक हमारा ये चलता रहेगा, ठीक है। एस का मतलब क्या होगा, जब तक एस नल ना हो, जैसे एस नल हो जाएगा हम लूप से बाहर आ जाएंगे और हमारा फर्स्ट क्लास अपना जो भी काउंट होगा वो हो चुका होगा, है ना। जैसे ही एस की S is equal to S का नेक्स्ट करोगे नल होगा तो काउंट प्लस प्लस करोगे ना, लास्ट में भी काउंट प्लस प्लस करोगे पांच हो जाएगा, फिर आप देखोगे एस तो नल है, लूप से बाहर आ जाओगे, ठीक है। I hope आप समझ पा रहे हो मेरे को ज़्यादा इसमें टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए। अगर नहीं समझ में आ रहा प्लीज वीडियो को रिवाइंड करके देखो और एक बार और इसको वेरीफाई करके देख लेना प्रोग्राम को, आपको समझ में आ जाएगा। मेरे हिसाब से बिल्कुल परफेक्ट प्रोग्राम है। हाँ जी, ठीक है, तो ठीक है, दैट्स इट. अच्छा, अब हम वही वही कहानी करते हैं एक बार, बाउंड्री वैल्यू एनालिसिस, है ना। अच्छा, और आ, हमारे को क्या रिटर्न कराना चाहिए था? अच्छा, अभी तो हमने, सॉरी फॉर दैट, अभी तो हमने सिर्फ नोड की गिनतियां करी हैं, है ना। तो काउंट से हमारे को बस नो, नोड्स पता लगे कि कितनी नोड्स है हमारे you can say link list में। अच्छा जी, अब नोड पता लग चुकी है, तो अब हम क्या करेंगे, हम इसको बोल देंगे C is equal to C by two, ठीक है। तो ऑफ कोर्स आप, आपकी इच्छा है क्या लेना चाहते हो, सीलिंग फंक्शन या फ्लोर फंक्शन, क्योंकि मल्टीपल, जैसे देखो यहाँ पे तो पांच ही नोड है, तो पांच बाय दो करोगे तो ऑफ कोर्स हमारे को क्या चाहिए, ये देखो वन टू वन से गिनती करना चाह रहे हैं ना हम लोग, क्योंकि हमने पहले काउंट प्लस प्लस किया था, तो ये पहली नोड हुई वन टू थ्री ऐसे, तो ऐसे बोल सकते हो आप one two three four five, पांच नोड्स हैं, तो पांच बटा दो करें तो तीन आंसर चाहिए ना मुझे, ये बात समझ में आ रही है ना। तो ऑफकोर्स क्या लेना चाहिए मेरे को, सीलिंग फंक्शन लेना चाहिए, ठीक है। आई होप समझ में आ रहा होगा। तो ये मैं और ज्यादा प्रोग्रामिंग में नहीं घुस रहा, मैं सिर्फ आपको एल्गोरिथम स्टाइल से दिखा रहा हूँ। तो C equal to C by two कर लेंगे, सीलिंग फंक्शन करेंगे। सीलिंग फंक्शन वैसे भी हमारे पास सील नाम का फंक्शन होता है सी लैंग्वेज में, आप चेक कर सकते हैं, मैं उसमें ज्यादा नहीं घुसना चाहता फिलहाल। हाँ जी, तो C is equal to C by two कर लेंगे तो ये आ जाएगा। अच्छा, एक और बढ़िया बात बताता हूँ, जैसे चार नोड हुई अगर हमारे पास, है ना, तो फिर फोर बाई टू का सीलिंग फंक्शन क्या होगा, टू आएगा, तो हम टू पे आकर के खड़े हो जाएंगे। तो मतलब डायरेक्टली इनडायरेक्टली अगर चार नोड्स हैं, एक बात ये ध्यान रखना है हमारे को कि अगर फोर नोड्स हैं तो हमारे पास दो ऑप्शंस है, या तो दो या तीन, दोनों में से कोई भी मिडल हो सकता है। ये सब बातें मैंने बाइनरी सर्च में भी कर रखी हैं, आप याद करके देख लेना। तो हम फिलहाल क्या कर रहे हैं, दो लेकर के आ रहे हैं, that means what we are following left biased scheme, ठीक है। अगर आप ये सब करते हो तो लेफ्ट बायस स्कीम चला रहे हो आप। सिंपल भाषा में बोलो, अगर सिक्स नोड्स होती है हमारे पास तो सिक्स बाय टू का सीलिंग फंक्शन, तो वो तो वही बात है, थ्री आएगा। तो थ्री आने का मतलब क्या हुआ, one two three four five six. तो आप मिडिल किसको कह रहे हो, इसको मिडिल कह रहे हो। तो एक्चुअली में जब सिक्स नोड्स हैं तो ध्यान से देखो बेटा, दो दो मिडिल है हमारे पास, है ना, these two are the middle one, these two are the middle one. तो किसको पकड़ रहे हो आप, लेफ्ट वाले को पकड़ रहे हो, मतलब लेफ्ट बायस्ड हो आप, है ना, you are biased towards the left side, इसलिए हम इसको लेफ्ट बायस स्कीम कहेंगे। तो ये करने का मतलब मैं कमेंट में लिख देता हूँ, हम लोग लेफ्ट बायस्ड काम कर रहे हैं, ठीक है। उससे क्या कोई फर्क नहीं पड़ता, एक फॉलो करना है, लेफ्ट करो या राइट करो, वो तुम्हारी इच्छा है। हाँ जी, तो C is equal to C by two हमने कर लिया।
मतलब आधे तक हम लोग आ चुके हैं अब, ठीक है? आधे तक आने का मतलब क्या हुआ, हम लोग अब you can say छह होगा तो तीन तक जाएँगे और अगर पाँच होगा तो भी तीन तक ही जाएँगे, है ना? मतलब क्योंकि पाँच में तो कोई दिक्कत ही नहीं है, मिडल हमारे पास पता ही है, फ़र्स्ट क्लास ये मिडल है, इधर भी दो है, इधर भी दो है। हाँ जी, ठीक है जी, चलो। तो अब क्या करना है बस हमारे को वाइल, अब आप जरा मुझे समझाओ क्या लिखें, वाइल ऑफ़ कोर्स सी पे कंडीशन डालेंगे जब तक सी ज़ीरो ना हो जाए या वन ना हो जाए, ये कंफ्यूजन है। तो इसकी भी अभी दूरी करते हैं हम, है ना? इसकी भी दूरी करते हैं। अभी मेरे को नहीं समझ में आ रहा क्या लिखना चाहिए। मैं अंदर आ, आ जाऊँगा लूप के अंदर और मैं क्या सोचूँगा कि एक तो आपको क्या करना चाहिए, S is equal to S का नेक्स्ट। अच्छा एक एक मुसीबत ये भी हो रही है बेटा, एस में थे आप एस को आखिरी तक लेके चले गए हो तो शुरुआत से फिर दोबारा से शुरू कैसे करोगे, हम फंसे पड़े हैं। तो इसका लिए क्या करना पड़ेगा आपको, एक और एस वन ले लो, S one is equal to S कर लेना, ठीक है, ताकि एस और एस वन दोनों के दोनों यहीं खड़े हो। आई होप आप समझ पा रहे होगे, है ना? समझ गए ना मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? एस को आपने सारा शिफ्ट मार दिया, आगे तक लेके चले गए एस को, तो फिर पीछे तो आ नहीं पाओगे ना, दिक्कत हो जाएगी। तो इसलिए एक मैंने और पॉइंटर ले लिया एस वन। तो इनिशियली एस और एस वन दोनों दोनों फ़र्स्ट नोड पे खड़े थे, तो एस आगे आगे बढ़ के अपना वो तो नल हो चुका होगा, यहाँ पे आकर के खड़ा हो चुका होगा एस तो, तो एस वन तो अपना यहीं से था, तो शुरुआत से शुरू करनी थी इसलिए हमने एक लिया और, हाँ जी। तो S one is equal to S one is equal to S one का नेक्स्ट, ठीक है, और उसके बाद फिर C minus minus, of course आप समझ पा रहे होगे, ये काम करते चले जाएँगे। अब आप खुद से देखो, खुद से देखो, तो तीन पे थे इनिशियली, काउंटर की वैल्यू तीन है, है ना, क्योंकि यहाँ पे हम पाँच नोट लेकर के चले हैं, तो C by two, five by two, that is three. तो अब आप मुझे बताओ थ्री था तो फिर हमने यहाँ से ये समझ लिया कि थ्री के लिए हम चला रहे हैं पहली बारी लूप, तो S one is equal to S one का नेक्स्ट यहाँ पे आ गए, फिर इसकी वैल्यू कम होएगी तो दो, दो, दो हो जाएगी, तो S one is equal to S one का नेक्स्ट, फिर काउंटर की वैल्यू थ्री हो जाएगी। सॉरी फॉर दैट, कम कर रहे थे ना हम लोग, एक मिनट रुको, मैं आपको ऐसे ऐसे करने में दिक्कत आएगी आपको। मैं क्या करता हूँ, मैं यहीं पे आपको चला करके दिखा देता हूँ, है ना। तो इनिशियली काउंटर की वैल्यू क्या थी, थ्री थी, मैं यहाँ लिखता जाता हूँ, सी की वैल्यू इनिशियली थ्री थी, ठीक है, क्योंकि हमने यहाँ से अभी ऊपर थ्री करी थी। कंडीशन मेरे को समझ नहीं आ रही क्या डालनी है, तो S one is equal to S one का नेक्स्ट करेंगे, एस वन हमारा यहाँ पे आ जाएगा, और of course C minus minus करेंगे तो क्या हो गया, सी की वैल्यू दो हो गई, ठीक है। अच्छा जी, फिर फिर मैं S one is equal to S one का नेक्स्ट करूँगा, मतलब यहाँ पे आकर के खड़ा हो जाऊँगा, और फिर सी सी की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी, ठीक है। अच्छा, उसके बाद अब अगर मैंने एक और चला दिया तो बेटा मुसीबत हो जाएगी, क्योंकि मेरे को यही नोड का एड्रेस रिटर्न करवाना था, यही थी। तो अल्टीमेटली आप समझ पा रहे होगे क्या भरना चाहिए हमारे को, C should not be equal to one, so simple, ठीक है। तो C should not be equal to one, जब तक सी वन ना हो जाए तब तक हम ये चलाते रहेंगे लूप, ठीक है। तो इसी तरीके से चेक करना है बेटा, नहीं तो पेपर में आज रटोगे कल भूल जाओगे, उसका क्या फायदा। तो ढंग से ये आपको आई होप समझ में आया होगा प्रोग्राम हमने क्या किया है। तो इस तरीके से हम क्या करेंगे बेटा, मिड पे आ जाएँगे, तो S1 जो होगा वो मिड को पॉइंट कर रहा होगा, तो यहाँ से अब आप क्या कर सकते हो, रिटर्न करवा देना S1, ठीक है, एस वन को रिटर्न करा देना, हमारा काम खत्म है। अच्छा, अब वही बात है, ये प्रोग्राम तो हमने बना डाला, वो बाउंड्री वैल्यू एनालिसिस करना पड़ेगा कि अगर एक भी नोड ना हुई तो क्या कर रहा है, जीरो नोड हुई तो क्या कर रहा है, एंड सो वो एक बार फटाफट से देख लेते हैं। अगर एक भी नोड ना हुई सपोज करो Linked list में, तो मतलब एस का पॉइंट करेगा नल को, तो एस वन भी कहाँ पॉइंट करेगा नल को, तो काउंटर की वैल्यू क्या रहेगी zero. Of course while S S तो नल था, तो लूप तोड़ के सीधा बाहर, C is equal to C by two करोगे, सी की वैल्यू पहले जीरो से जीरो बाई टू जीरो हो जाएगा। Ultimately while C is not equal to one, यहाँ फंस जाऊंगा <laughs> है ना, तो zero is not equal to one है, तो S one is equal to S one का नेक्स्ट करोगे, और एस वन हमारा कहाँ पे था, ऑफकोर्स नल पे ही था, तो नल का नेक्स्ट करा, सेगमेंटेशन फॉल्ट फंस गए। इस तरीके से बेटा बाउंड्री वैल्यू एनालिसिस करना होता है। I hope आपको समझ में आया होगा। तो यह दिक्कत है, है ना। तो अल्टीमेटली हमारे को ऊपर ही सबसे पहले चेकिंग करनी चाहिए थी कि if S is equal to null, तो रिटर्न क्या करना है हमारे को, नल ही रिटर्न करना है। क्यों? क्योंकि जब कुछ है नहीं तो फिर मैं भेजूं क्या, है ना, रिटर्न नल करेंगे। अच्छा, और अगर बाय चांस सिर्फ एक ही नोड हुई तो मैं एक बार पहले इसको लिख लेता हूँ, है ना, बाउंड्री एनालिसिस आ सकता है। समझ में आ गया ना सबको? नहीं समझ तो प्लीज वीडियो को रिवाइंड करें, देखो मैं बार बार बोल के लेक्चर का लंबा नहीं करना चाहता। हाँ जी बेटा, तो सबसे पहले इस सब चीजों को मारो नीचे शिफ्ट। अच्छा जी, हाँ, तो यहाँ पे आकर के सबसे पहले मैं क्या लिखूंगा कि if S is, if S is equal to null, है ना, तो हम लिखेंगे ऐसे if not S, सीधा, है ना, याद होगा आपको मैं लास्ट लेक्चर में ये सब बहुत बार बताया था। If not S तो सिंपल क्या करेंगे, रिटर्न में सीधा लिख देना नल, बस सीधा रिटर्न नल कराओ, काम खत्म करो। ठीक है, तो रिटर्न करा तो बस आगे नीचे तो हमारा कंट्रोल जाएगा ही नहीं, वही बात खत्म हो जाएगी। अच्छा जी, अब और क्या करना चाहते हो, अगर एक नोड हुई तो चलता है क्या, वो भी फटाफट चेक करो, है ना, कि अगर एक मात्र नोड हुई, नोड हुई Linked list में तो चलेगा कि नहीं। S one is equal to S वहीं जाकर के खड़े हो जाएंगे एक ही नोड पे, इमेजिन कर लो, ये लो मैं बना देता हूँ, एक ही नोड है तो यहीं पे एस है, यहीं पे ही एस वन है और यहीं पे ही हमारा हेड है। ठीक है, सब यहीं खड़े हैं। हाँ जी, तो C is equal to zero लिया था, काउंट हमारा जीरो था, तो वाइल एस, हाँ जी ठीक है जी, एस तो हमारे पास है, किसी न किसी नोड को पॉइंट कर रहा है, मतलब नॉन जीरो वैल्यू है एस, तो ठीक है, S is equal to S का नेक्स्ट करेंगे, मतलब एस यहाँ के आप आकर के खड़ा हो जाएगा, सी प्लस प्लस करेंगे, काउंट की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। इमेजिन कर लो काउंट की वैल्यू वन हो चुकी है, चलो मैं लिख लेता हूँ, काउंट की वैल्यू वन हो चुकी है। अच्छा जी, फिर आप क्या कर रहे हो, count is equal to count by two, one by two का सीलिंग फंक्शन कर रहे हो, तो ऑफकोर्स, अ, वो वन आ जाएगा। सीलिंग फंक्शन पता लगता है ना बेटे, वन बाई टू का सीलिंग फंक्शन क्या होगा, वन बाई टू का सीलिंग मतलब पॉइंट फाइव होगा, पॉइंट फाइव का सीलिंग फंक्शन क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, तो काउंट की वैल्यू वन ही होगी। ठीक है जी, अब आपने क्या बोला, while C is not equal to one, C तो वन है, सी तो वन है। अच्छा जी, तो बस, तो अब आप क्या कर दोगे, रिटर्न एस वन, तो एस वन कहाँ पे खड़ा था, यहीं खड़ा था, बिल्कुल फर्स्ट क्लास चल रहा है, एक नोड होगी तो बिल्कुल फर्स्ट क्लास है। सिमिलरली अब आप चेक कर सकते हो, अब मुझे और टेंशन नहीं है, दो नोड, तीन नोड, चार नोड जितनी भी होंगी उसके लिए बिल्कुल आराम से फर्स्ट क्लास चलेगा, मेरे को एक परसेंट की भी दिक्कत नहीं है। You can check it out yourself. तो मैं होमवर्क में दे देता हूँ आपको, इस प्रोग्राम को आप वेरीफाई करेंगे for two nodes, two nodes. तो ये देख रहे हो ना मैं आपको कैसे वेरीफाई करना सिखा रहा हूँ, है ना। ये वेरिफिकेशंस अगर आपको ढंग से आती हैं तो समझ लो आप प्रोग्रामिंग बहुत अच्छे से जानते हो और GATE का एक एक सवाल आपसे सॉल्व होगा, कभी भी जिंदगी में मार नहीं खाओगे। ठीक है, ढंग से ये सब आपको आना चाहिए कैसे मैं चलाता हूँ। चलो शाबाश, एक स्क्रीन पे है, सब कुछ करो नोट डाउन, फिर मैं आता हूँ आगे।
हो गया नोट डाउन, ठीक है जी। तो दैट्स इट। तो ये हो गया हमारे पास सिंपलेस्ट वे मिड निकालने का। अब थोड़ा और सोफिस्टिकेटेड और अच्छा वे दिखाता हूँ। और वैसे मैं यहीं पे आपको पहले इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी की भी बात करता हूँ। देखो भाई, एक बार आपने लूप चलाई है, रफ बात करूंगा, ज्यादा हमारे आपको ज्यादा घुसने की जरूरत नहीं है। एन टाइम्स है ना, एन टाइम्स चलेगी लूप। अच्छा, उसके बाद फिर बाद में कितनी चली है, एन बाई टू टाइम्स चली है। तो सीधी सी बात करो तो एन प्लस में n by two, that is nothing but three n by two, तो that is nothing but theta of n. So simple, बस time complexity theta of n every case, चाहे कैसा भी केस हो, best case, worst case, average case, हमारे को कोई फर्क ही नहीं है ना, क्योंकि पूरा एंड तक जाना ही पड़ेगा, तभी तो आपको पता लगेगा साइज कितना है एंड सो ऑन, ठीक है। तो theta of n in every case, but actually देखा जाए तो थ्री एन बाई टू, मतलब एक लगभग डेढ़ स्कैन आपने मारा, पहले पूरा स्कैन मारा Linked List का, फिर आधा स्कैन और किया है। आई होप समझ में आ रहा होगा। चलो आओ आगे। अच्छा जी, अब हम दिखाते हैं आपको अनदर वे, दू, दूसरा वे दिखाते हैं या बेटर वे, जिसको मैं लिखूंगा बेटर वे। देखो बेटा बेटर वे क्या है, आपको मजा आ जाएगा देख के। देखो वही हम अपनी पांच नोट्स बनाते हैं, ठीक है, एक दो तीन चार पांच, हाँ जी। तो यहाँ पे हमारा हेड पॉइंट कर रहा होगा, तो वही हम अपना एक एस ले लेते हैं स्टार्टिंग और एक ले लेते हैं एस वन, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे बेटा, एस वन को ना देखो, मैंने आपको बताया था ना, दो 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 पॉइंटर से हम गैप मेंटेन करके काम करते थे। मैंने आपको लास्ट लेक्चर्स में बहुत सारे क्वेश्चंस भी दिखाए हैं इससे रिलेटेड। तो हम वही उसी की तरीके से चलने की कोशिश करेंगे। हम क्या करेंगे, हम एस वन को दो जंप मरवाएंगे और एस को एक जंप करवाएंगे। मतलब पहले तो एक, एक बिल्कुल शुद्ध हिंदी में बात समझो, मैं आपको कहता हूं मेरे पास दो गाड़ियां हैं, ठीक है। एक गाड़ी चल रही है सौ किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे और एक चल रही है पचास किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे। तो जब सौ किलोमीटर एक घंटे में क्या होगा बेटा, मुझे ये बताओ, एक घंटे में क्या होगा? एक घंटे में ये सौ किलोमीटर चल जाएगी पहली वाली, और दूसरी वाली चलेगी सिर्फ और सिर्फ पचास किलोमीटर। अब आया समझ में? तो मतलब ऐसे समझ लो, अगर एक घंटे का टाइम है तो ये जो पचास किलोमीटर वाली है वो मिड पे आकर के खड़ी हो जाएगी, है ना। मतलब समझ लो ट्रैक है हमारे पास सौ किलोमीटर का, let us suppose I have a track of hundred kilometre, तो जो पहली गाड़ी जब पूरे एंड पे पहुंचेगी तो दूसरी वाली गाड़ी मिड पे खड़ी होगी कि नहीं? यही मिड मेरे को चाहिए था। तो मतलब डायरेक्टली इनडायरेक्टली मैं क्या कहूंगा, आप जैसे देखो बढ़िया बात क्या हुई, यहीं से आपको समझ आ रहा होगा, डबल डबल स्पीड पे भगाना, मतलब इनिशियल इनिशियल पॉइंट्स दोनों का सेम होगा, एस और एस वन दोनों के दोनों सेम ही नोड को पॉइंट कर रहे होंगे, बट एस वन चलेगा डबल स्पीड पे और एस वन चलेगा हाफ, एस, एस चलेगा हाफ स्पीड पे। एस वन डबल स्पीड मतलब दो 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 नोड स्किप मार मार के आगे बढ़ाऊंगा और एस को सिर्फ अगली अगली नोड पे शिफ्ट करता जाऊंगा। तो मजा क्या आएगा, जब एस वन हमारा बिल्कुल आखिरी पे जाकर के खड़ा होगा तो एस पक्की बात है मिड पे होगा। बात समझ में आ रही है? एस वन क्या करेगा, ये ऐसे बोलता हूं मैं बस स्किप टू नोड्स, और ये क्या करेगा, जस्ट स्किप वन, मतलब नेक्स्ट पे आ जाओ बस, स्किप वन, और ये क्या कर रहा है स्किप टू।
तो मतलब नेक्स्ट का भी नेक्स्ट एस वन क्या करेगा, जैसे इस नोड पे खड़े हो आप तो बीच में एक नोड छोड़ के अगली नोड पर तो अगर स्किप की ऐसे भी आप बोल सकते थे, अगर आपको स्किपिंग थोड़ा कंफ्यूजन कर रहा है तो एस वन को बोलो एक नोड स्किप करके इधर आकर के खड़ा होगा मतलब you can say skip one और एस क्या कर रहा है स्किप ज़ीरो कर रहा है, एक भी स्किप नहीं करता, अगली अगली पे शिफ्ट मारता है है ना? तो ये तो प्रॉपर सिक्वेंशियली चल रहा है एस और एस वन क्या कर रहा है, एक एक को स्किप मार मार के आगे बढ़ रहा है। तो ऑफकोर्स ये डबल स्पीड पे चल रहा है एस वन और एस आधी स्पीड पे चल रहा होगा। तो जब एस वन हमारा एंड पे आकर के खड़ा होगा तो हमारा जो एस होगा वो मिड पे होगा। अगर आपको फिर भी डाउट आ रहा है कि सर नहीं समझ में आ रहा, चला करके दिखाओ, कोई बात नहीं बेटा, मैं चला करके दिखा देता हूँ। ठीक है let me take another slide देखो, बात बड़ी आसान है। अच्छा मैंने बना रखा है ना वैसे तो यहाँ यही मैं समझाता हूँ आपको, देखो। तो सबसे पहले एस एस वन और एस दोनों यहीं खड़े हैं। तो एस वन को मैं एक स्किप कराकर इधर लेके आऊँगा। ठीक है let me use yellow colour इसको इधर से हटाया एस वन को इधर ले आया और एस को जस्ट आगे इधर ले आया। फिर एस वन को एक स्किप करवा करके इधर लेके आऊँगा। एस वन हमारा यहाँ खड़ा होगा और एस हमारा ऑफ़ कोर्स अगली नोड यहाँ पे खड़ा होगा। अब आप कॉमन सेंस से बताओ एस कहाँ पे है बेटा? अब सारी Linked list हमारी खत्म है। एस कहाँ पे है बेटा? मिडिल पे खड़ा है। ये चीज़ मैं चाह रहा था। बात समझ में आ रही है? अच्छा एक स्किप कैसे करवाओगे? तो बहुत आसान है भाई। S one is equal to क्या? एस वन का नेक्स्ट का भी नेक्स्ट एस वन जहाँ पे खड़ा है, इसका नेक्स्ट क्या होगा ये? उसका भी नेक्स्ट क्या होगा ये? तो ऑफकोर्स दो दो स्किप मरवाने तो S one is equal to S one का नेक्स्ट का नेक्स्ट लिखना होगा। और यहाँ पे एक भी स्किप नहीं कराना, अगले अगले पे जाना है तो S is equal to S का नेक्स्ट करना होगा। सो सिंपल है ना? तो इनिशियल पॉइंट दोनों का सेम होगा प्लीज़ तो S is equal to S का नेक्स्ट लिख करके काम खत्म हो जाएगा। S one is equal to S one का नेक्स्ट का भी नेक्स्ट करना पड़ेगा, बस। यही यही हम लूप चलाते चले जाएँगे बार बार ही मतलब ये स्टेप्स हमारे को बार बार रिपीट करने हैं और हम अल्टीमेटली अपनी डेस्टिनेशन पे पहुँच जाएँगे जो भी होगा। ठीक है आई होप आप समझ पा रहे होंगे। अच्छा ये और, ये ऑड नोड्स थी पाँच थी। एक छह का केस दिखा देता हूँ है ना? Let us suppose we have another node also तो let me take it हाँ जी इसको मैं करता हूँ ड्रैग क्लोनिंग आ जाता हूँ नीचे और एक नोड सपोज़ कर लो मैं और ले लेता हूँ। Just for the sake of example कि क्या चल रहा है एग्जैक्टली आपको पता तो लगे ना। हाँ जी तो क्या बोलूँगा एस भी यही है एस वन भी यही है। तो नेक्स्ट क्या होगा? नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा? एस कहाँ पे आ जाएगा? इधर आ जाएगा। बट एस वन कहाँ आ जाएगा? इधर। क्योंकि एस वन एक स्किप मारता है। फिर अगले बारी क्या होगा? या पहले मैं ढंग से बताता हूँ बेटा, पहले एस वन को शिफ्ट मारना एस को बाद में करना। क्यों? क्योंकि हो सकता है कि एस वन को आगे जगह ना मिले तो फिर हम नहीं करेंगे। चलो अभी एक आराम आराम से, आराम आराम से। मतलब अभी मोटी मोटी बात इतना समझो, कोशिश करो कि एस वन को आगे भगाओ, ठीक है? फिर एस को भगाओ। फ़र्क नहीं पड़ना उससे कुछ भी, ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ना, बट फिर भी थोड़ा प्रैक्टिस ज़्यादा अच्छी यही कहेगी कि एस वन को आप आ, जल्दी भगाना, मतलब जल्दी भगाना तो उसको पहले भगाओ ना, उसके बाद इसको भगाओ। हाँ जी, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एस को आगे शिफ्ट मारेंगे। लो जी, ये स्किप मार के एस वन इधर आ गया। तो एस कहाँ पे आएगा उसके बाद? इधर आएगा। फिर एस वन एक स्किप मार के एस वन यहाँ पे खड़ा होगा और एस कहाँ पे खड़ा होगा?
एस इधर आकर के खड़ा हो जाएगा। उसके बाद अब देखो बेटा और आगे ये एस वन शिफ्ट नहीं हो पाएगा। आई होप आप समझ पा रहे हैं, क्योंकि ये आखिरी नोड आ चुकी है तो इसके आगे तो कुछ है ही नहीं। तो अगर आप बेशक से ज़बरदस्ती बोलना भी चाहते हो तो आप बोल दो, कोई बात नहीं, लो जी एस वन यहाँ पे आ गया है ना, नल पे आ गया। मतलब सेगमेंटेशन फॉल्ट तो नहीं आएगा ना, मतलब नल पे चला जाएगा ज़्यादा ज़्यादा और क्या होगा भाई, एस वन यहाँ पे खड़ा है, एस वन का नेक्स्ट का नेक्स्ट करोगे तो क्या होगा भाई, नल पे आ जाएगा और क्या होगा। तो ठीक है, एस वन इधर आ गया, तो अल्टीमेटली एस कहाँ पे आकर खड़ा हो जाएगा, इधर खड़ा हो जाएगा, ठीक है। हाँ जी, तो अब अल्टीमेटली क्या होगा कि अगर छह नोड्स हैं तो हमारे पास हम क्या कहेंगे कि ये मतलब राइट बायस्ड स्कीम हमारी इंप्लीमेंट हो जाएगी अगर आप बिल्कुल नल तक लेके जा रहे हो तो, ठीक है। लेकिन अगर आपको लेफ्ट बायस स्कीम इंप्लीमेंट करवानी थी तो आप एस वन को यहीं रखते और एस को और आगे बढ़ाते ही ना। बस मैंने देखो बेटा छह नोड्स है ना, आराम से समझने की कोशिश करो, we have total six nodes here. तो अगर आपको राइट बायस्ड स्कीम इंप्लीमेंट करवानी है तो एस वन को बिल्कुल लास्ट तक लेके जाना, मतलब नल पे आ जाए एस वन, और फिर जहाँ पे एस खड़ा होगा ना, क्योंकि एस आगे, एस वन आगे बढ़ा तो एस भी आगे बढ़ेगा, तो एस जहाँ पे खड़ा होगा वो हमारा होगा ये, that means right bias scheme. Why I am saying right biased, क्योंकि ये दो मिडल है बेटा। Let me use another colour, pink से दिखाता हूँ, बढ़िया से दिखेगा। हाँ जी, तो ये दो मिडल है हमारे पास। तो अगर एस वन को हम बिल्कुल लास्ट तक लेके जाएँगे तो दो मिडल हैं, तो हम इस वाले मिडल पे आकर खड़े होंगे, मतलब राइट बायस्ड स्कीम, राइट वाले को चुना ना, दो मिडल है तो राइट वाले को चुना है। हाँ जी, और अगर आप एस वन को यहीं रहने दो और आगे शिफ्ट नहीं करना चाहते, यहीं रुकवाना चाहते हो, तो ऑफकोर्स एस भी हमारा यहीं खड़ा रहेगा, तो लेफ्ट बायस स्कीम इंप्लीमेंट हो जाएगी। तो राइट बायस्ड के लिए एस वन को बिल्कुल आखिरी तक लेके जाना पड़ेगा, जब तक नल ना हो जाए, चुप तो आप चलाते चले जाना। और अगर लेफ्ट बायस स्कीम इंप्लीमेंट करवानी है तो नल नहीं, हमारे को सेकंड लास्ट नोड तक खड़ा हो जाना पड़ेगा अगर इवन नोड्स है तो, ठीक है। और ऑड में तो कोई टेंशन होती नहीं है, है ना, ऑड में तो कोई टेंशन होती नहीं है हमारे पास। जब यहाँ पे आकर के खड़े हो जाएँगे तो ठीक है बेटा, मिड हमारा होना ही होना है, क्योंकि लेफ्ट बायस राइट बायस क्या, उसमें तो एक ही मिड होता है, जब मिड ही एक है तो फिर क्या, ठीक है। आई होप समझ में आ रहा होगा थोड़ा थोड़ा मैं क्या कह रहा हूँ, ठीक है। खैर अभी ज्यादा इतना डिटेल में नहीं जाता, मैं आपको सीधा इंप्लीमेंट करके दिखाता हूँ तो थोड़ा सा आपको और मजा आएगा, ठीक है। Let me let me show you, let me show you the implementation now. हाँ जी, तो बताओ बेटा कैसे शुरुआत करेंगे। तो मजे की बात क्या है, सबसे पहले एस वन और एस दोनों को हमारे को हेड को ही पॉइंट करवाना है, मतलब डायरेक्टली इनडायरेक्टली मैं क्या कहूंगा, मिड हमारे को निकालना है। तो हम क्या बोलेंगे, स्ट्रक्ट नोड स्टार एस, ठीक है। तो एस वन और एस बराबर कर लेना, मतलब एस वन और एस दोनों के दोनों हेड को पॉइंट कर रहे होंगे। अच्छा, और ये हमारे को पता है क्या करना है, S is equal to S का नेक्स्ट करना है, S is equal to X का नेक्स्ट करना है, और S one is equal to क्या करना है, एस वन का नेक्स्ट का भी नेक्स्ट करना है, तब आएगा दो दो का गैप। अच्छा जी, अब हमारे को बस ये देखना है कि वाइल लूप में हम कंडीशन क्या क्या डालें, ये हमारे को ध्यान रखना है। बताओ बेटा कैसे कंडीशन डालेंगे। ऑफ कोर्स कंडीशन किस पे डालनी चाहिए, एस वन पे क्या एस पे?
आप अपने से समझ पा रहे हो कि S1 पे कंडीशन डलेगी, है ना। अच्छा, और मैंने कहा था कि पहले S1 को मारना, आगे बढ़ाना, S2 को, S को बाद में इंक्रीमेंट मारना, है ना, मैंने ये बोला था ना। तो आप क्या करो, इसको कोई फर्क वैसे पड़ना नहीं, इसलिए मैंने कहा था कोई फर्क नहीं पड़ना। आप इसको नीचे कर दो, इसको ऊपर कर दो, है ना। तो मतलब S1 पहले दो आगे शिफ्ट होएगा, उसके बाद S दो आगे, एक आगे शिफ्ट होगा, है ना। आई होप आप समझ पा रहे होंगे। एक नोड आगे शिफ्ट करना है किसको, S को, और दो नोड आगे शिफ्ट करना है S1 को, है ना। हाँ जी, तो ठीक है, मैं ऐसे कर दूंगा। अब बस मेरे को वाइल की कंडीशन समझ नहीं आ रही कि कैसे कंडीशन डालनी चाहिए। तो आप मुझे ये बताओ आगे कौन चल रहा है, S1। तो सेगमेंटेशन फॉल्ट आना या टेंशन पैदा करवाना किसका काम होगा, S1 का। तो S1 की सबसे पहले चेकिंग करो ना बेटा। आई होप आप समझ पा रहे होंगे। तो देखो बेटा हम कैसे करेंगे, मैं आपको सिंपल भाषा में ये बोलूंगा कि सपोज कर लो जब तक S1, देखो अगर S1 नल हो जाए तो हम रुक जाएंगे ना। तो S1, S1 अगर नल हुआ तो हमारे को रुकना पड़ेगा। तो हम क्या बोलेंगे, while S1 is not equal to null, ठीक है, while S1 is not equal to null. या फिर और क्या क्या कंडीशन हो सकती हैं, देखो हो सकता है चलते चलते जैसे हम यहाँ पे थे, ऑड नंबर ऑफ नोड्स थे हमारे पास, हम यहाँ पे आकर के खड़े हो चुके थे, इसके आगे तो नोड्स मिलनी नहीं है ना। तो मतलब अगर आप आखिरी नोड पे खड़े हो तो उसका नेक्स्ट का नेक्स्ट करोगे तो फिर सेगमेंटेशन फॉल्ट आएगा, तो उससे भी बचना है आपको। तो अब आप क्या बोलोगे कि S1 का नेक्स्ट अगर नल होगा तो भी हमारे को रुकना पड़ेगा, ठीक है। आई होप आप समझ पा रहे हो। तो S1 is not equal to null, वो, वो तरीका आपको आता है, हम सीधा क्या लिख देंगे, वाइल S1, ठीक है। अच्छा, S1 नल हो या फिर उसका S1 का नेक्स्ट नल हो, तो आई थिंक आपको लगेगा कि और की सेंस आ रही है तो आप और लगा दोगे, तो S1 next, तो बेटा और लगाने से ना फंस जाएंगे। बिल्कुल बेसिक प्रोग्रामिंग है ये और कुछ भी नहीं है। अगर S1 हुआ या S1 का नेक्स्ट हुआ तो मतलब ये ट्रू होगा तो शॉर्ट सर्किटिंग की वजह से हम अंदर आ जाएंगे। अच्छा, लूप में दोनों दोनों स्टेटमेंट लूप के अंदर है तो हमने ब्रैकेट लगा दी। हाँ, तो अगर S1 हुआ तो फिर मतलब S1 you can say true हुआ, है ना, मतलब in the sense S1 किसी न किसी नोड को पॉइंट कर रहा होगा तो आप अंदर आकर के ये शिफ्टिंग करोगे। या फिर अगर ये फॉल्स हुआ, S1 का नेक्स्ट हमारा ट्रू हुआ, दैट इज नॉट पॉसिबल ना। तो मेरे ख्याल से ये चीज समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? देखो मैं ये कहना चाहता हूँ, अगर आप और लगाओगे तो आप फंस सकते हो। कैसे फंस सकते हो कि जब आप बोलोगे कि सपोज कर लो, ये देखो पीछे मैं आपको दिखाता हूँ, S1, S1 हमारा फॉल्स हो गया, तो और में जाकर के आप आगे चेकिंग करते हो। हाँ, अब आएगा मजा। देखो S1 सपोज कर लो बिल्कुल आ, ये ला, लास्ट पे था, नल है, है ना, S1 is null. तो जब हमारा S1 नल है तो नल मतलब क्या होगा, जीरो, जीरो और समथिंग, तो फिर आगे जाकर के मेरे को चेकिंग करनी पड़ जाएगी। तो आगे जाकर के जैसे मैं चेकिंग करूंगा तो सेगमेंटेशन फॉल्ट तो डेड श्योर है, देने, देगा ही देगा। तो और नहीं करना चाहिए बेटा, हमारे को एंड करना चाहिए। बात समझ में आ रही है? एंड करने का फायदा क्या होगा? अच्छा, और ये बात भी देख लो, अगर अगर ये चीज ट्रू निकलती है, S1 हमारा ट्रू निकलता है, मतलब S1 अगर हमारे, हम बोलेंगे कि किसी न किसी नोड को पॉइंट कर रहा है S1, If S one is pointing to से से इधर पॉइंट कर रहा होगा एस वन तो भी आप अंदर आकर के ये देखो ये कर जाओगे, है ना? एस वन का नेक्स्ट का नेक्स्ट कर जाओगे, फिर वो बात है सेगमेंटेशन फॉल्ट में फंस जाओगे। बात समझ रहे हो? अगर एस वन हमारा लास्ट नोड पे भी होगा तो भी आप ये कर जाओगे ना, क्योंकि और लगाया आपने। तो ऑफकोर्स मेरे ख्याल से मेरे को ज़्यादा बोलने नहीं चाहिए, आप समझ पा रहे होगे, और की सेंस नहीं आती, यहाँ पे एंड लगाना पड़ेगा बेटा। सेंस लग रही थी हमारे को कि और की आएगी, ये हो या ये हो, क्योंकि हमारे को ये लग रहा था कि भाई या तो इधर हो जाए या इधर हो जाए, है ना? एस वन नल पे हो या इधर हो, लेकिन वही बात है एंड लगाना पड़ेगा बीच में, क्योंकि अगर आप एंड लगाओगे तभी ये करे, करेगा, क्योंकि ऑफकोर्स आप समझ पा रहे होगे कि अगर S1 से ट्रू आता है मतलब S1 किसी न किसी नोड को पॉइंट कर रहा है बट S1 का नेक्स्ट अगर हमारे पास you can say नल हुआ तो फिर हमारे को ऑफकोर्स अंदर आकर के काम नहीं करना। तो एंड की सेंस है। मेरे ख्याल से मुझे और ज़्यादा नहीं बोलना चाहिए। आप इस सब चीज़ों को बहुत अच्छे से पकड़ पा रहे होगे। तो ठीक है जी डेट सेट तो अब इस, ये मैंने क्या इंप्लीमेंट करके दिखाया लेफ़्ट बायस के राइट बायस आप कॉमन सेंस से देखो, हम आखिरी तक जाने की कोशिश कर रहे हैं। ये या फिर या फिर बिल्कुल मतलब लास्ट नोड या फिर उसके भी आगे लास्ट नोड या फिर उसके भी आगे। तो इसका मतलब क्या होगा? बात बड़ी आसान है, हम we are doing what right bias scheme हम इंप्लीमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है? हम यहाँ से राइट बायस स्कीम इंप्लीमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं। तो S1 या फिर S1 का नेक्स्ट मतलब या तो S1 हमारा बिल्कुल मतलब बिल्कुल लास्ट में आ जाए नल पे आ जाए, या फिर लास्ट नोड पे खड़ा हो। तो वही बात है, अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले समझाया भी था बेटा, ये राइट बायस स्कीम की निशानी है। जब S1 यहाँ था तो S देखो यहाँ पे खड़ा था कि नहीं? ध्यान से देखो। जब S1 बिल्कुल लास्ट में लास्ट के भी आगे चला गया था तो एस हमारा यहाँ पे था। तो राइट बाय स्कीम हमें इंप्लीमेंट करके दिखाई है। और ऑड में हमारे को कोई टेंशन नहीं है ऑड में तो S1 हमारा लास्ट पे आकर के खड़ा होना ही होना है। ठीक है, देखो सीधी सी बात है दो दो का इंक्रीमेंट मार रहे हो ना भाई, सीधी सी बात है, अगर ऑड नोड्स है तुम्हारे पास तो सबसे पहले कहाँ पे खड़े हो आप? एक पे खड़े हो, एक के बाद तीन पे आओगे, तीन के बाद पाँच पे आओगे, पाँच के बाद सात पे आओगे, सात के बाद नौ पे आओगे एंड ऑन तो ऑड पे ही चलते रहोगे ना, बात समझ रहे हो कि नहीं? तो लास्ट नोड वाली जो है वो ऑड वाली निशानी है, ठीक है? तो अगर एस वन हमारा लास्ट नोड पे आकर खड़ा हो तो दैट मींस ऑड और S1 हमारा नल पे खड़ा है that means what even number of nodes are even तो मैं ये भी लिख देता हूँ, मुझे इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। तो let me use another colour तो ये क्या बता रहा है? Number of nodes are even अगर इस कंडीशन से हम बाहर आए हैं लूप से, ठीक है? और अगर इससे बाहर आए हैं तो हम क्या कहेंगे कि number of nodes are odd ठीक है, खैर, जो भी हो, मेरे को फर्क नहीं पड़ता, हमारा मतलब आधा निकला पड़ा होगा और हमारे को रिटर्न किसको कराना प्लीज़ बहुत ज़्यादा ध्यान रखना। एस वन तो हमारी कंडीशन सारे चेकिंग करवा रहा था एस हमारा मिडल पे आकर के खड़ा है तो हम यहाँ पे नीचे सीधा लिखेंगे क्या रिटर्न एस ठीक है? रिटर्न एस और यहाँ से स्ट्रक्ट नोड स्टार लिख देना बस। स्ट्रक्ट नोड स्टार है ना, क्योंकि आप रिटर्न करवा रहे हो तो ऑफ़ कोर्स आप लिखेंगे struct node star pointer to the node हम रिटर्न करवा रहे हैं तो रिटर्न एस होगा। तो राइट बाय स्कीम इंप्लीमेंट हो चुकी है। अच्छा अगर आप लेफ़्ट बाय स्कीम इंप्लीमेंट करना चाहते थे तो इसका मतलब S1 को बिल्कुल लास्ट तक नहीं आने देना। अच्छा एक एक बार पहले एक मिनट ये भी रुको। हम बाउंड्री वाले एनालिसिस भी कर लेते हैं कि अगर एक भी नोड ना हुई तो क्या कर रहा है, एक नोड हुई तो क्या कर रहा है मिड दे रहा है कि नहीं दे रहा, है ना? तो चेक करते हैं। सपोज़ कर लो अगर एक भी नोड नहीं है हमारे पास तो स्ट्रक्ट नोड स्टार एस तो of course S will be pointing to null मतलब एस इज़ नोवेयर तो ऐसी एस वन भी नल तो अब आप क्या कहते हो वाइल एस वन तो एस वन तो हमारा नल है तो बस सीधा लूप तोड़ के बाहर आ जाओगे।
ठीक है, आई होप आप समझ पा रहे हो। सीधा लूप तोड़ के बाहर आ जाओगे और रिटर्न करा दोगे एस, तो वही बात है, नल ही रिटर्न होगा, बात बढ़िया है भाई। अगर एक भी नोड नहीं हुई फर्स्ट क्लास काम करता है। अगर एक मात्र नोड, सिर्फ एक ही नोड होगी तो क्या करेगा, ये भी देखो जरा आराम से। एस वन तो हमारे पास ऑफकोर्स ट्रू हो गया, तो ट्रू एंड समथिंग, फिर आगे जाकर के हमारे को चेकिंग करनी पड़ेगी। तो आप क्या बोलोगे, एस वन का नेक्स्ट तो नल था, बस सीधा बाहर आओगे, रिटर्न एस करा दोगे, एस वही पहली नोड को ही पॉइंट कर रहा होगा, वही हमारी मिडल होगी। ऑफकोर्स आप समझ पा रहे होगे। तो नो नोड तो of course null is the middle, तो भी ये ठीक चल रहा है, नो नोड में भी ठीक ठाक चल रहा है, और अगर एक नोड होगी तो भी ठीक ठाक चल रहा है, हमारी रिटर्न करवा रहा है। तो कहीं कोई परेशानी आई नहीं रही बेटा इस प्रोग्राम में, फर्स्ट क्लास है। राइट बायस हमने इंप्लीमेंट कर दिया, अब मजा आएगा लेफ्ट बायस को इंप्लीमेंट करने में, ठीक है। तो let me show you left bias हम कैसे करेंगे। काम बड़ा आसान है, बात तो वही उठेगी है ना, कि हमारे को बस लास्ट तक नहीं जाने देना, ठीक है ना। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। हम यहाँ तक चले गए ना, अगर यहाँ तक एस वन से आ गए हैं हम लोग, तो इसका मतलब क्या है, हम कंफर्म है राइट बायस की इंप्लीमेंट कर रहे हैं। तो एस वन यहीं तक रहना चाहिए था, तब एस मेरा यहाँ तक रहेगा और मेरी लेफ्ट बायस स्कीम इंप्लीमेंट हो जाएगी। तो इसका मतलब क्या होगा कि एस वन का नेक्स्ट का नेक्स्ट भी नल होगा तो भी हमारे को रुकना पड़ेगा। तो बस ये चीज हमारे को एक कंडीशन और डालनी पड़ेगी। तो देखते हैं बेटा क्या समझ में आता है हमारे को, ठीक है। तो इसी में ही हम लोग यहाँ पे लिख डालते हैं क्या, वाइल एस वन और एस वन का नेक्स्ट का नेक्स्ट, तो हम सीधा लिखेंगे। मतलब अब मजे की बात बताऊं, एक मजे की बात और बताता हूं। देखो अगर आपको लेफ्ट बायस स्कीम इंप्लीमेंट करनी है ना, लेफ्ट बायस इंप्लीमेंट करनी है, तो मतलब एस वन या हो यहाँ पे खड़ा हो या फिर लास्ट नोड पे खड़ा हो, क्योंकि दो दो का इंक्रीमेंट मारना है, लास्ट नोड पे तो आना ही आना है। यू कैन से चाहे लेफ्ट बायस हो चाहे राइट बायस हो, क्योंकि ऑड नोड्स होंगी, अगर, अगर ऑड नोड्स होंगी तो हमारे को पक्का पता है भाई एक तीन पांच सात ऐसे चलते हैं, तो लास्ट नोड पे ही खड़े होते हैं अगर ऑड नोड्स होंगी तो। और उसमें लेफ्ट बायस क्या राइट बायस का एक ही मिड होता है और वो हमारा एस बता देगा, फर्स्ट क्लास कोई दिक्कत नहीं है। बट इवन नोड्स के चक्कर में हमारे को थोड़ी सी दिक्कत आ रही थी, हमारे को सेकंड लास्ट नोड तक ही जाना है, उसके आगे नहीं जाना, क्योंकि हमारे को लेफ्ट बायस की इंप्लीमेंट करनी है। तो सेकंड लास्ट नोड तक जाने का मतलब क्या होगा, ये एस वन यहाँ पे खड़ा होगा तो इसका नेक्स्ट का नेक्स्ट नल नहीं होना चाहिए। आई होप आप समझ पा रहे होगे, है ना। तो मतलब यहाँ तक हमारे को जाना है, तो मतलब कंडीशन क्या बनेगी, या तो आप लास्ट नोड पे खड़े हो या सेकंड लास्ट नोड पे खड़े हो, वहीं रुक जाना, उसके आगे मत जाना, तब लेफ्ट बायस स्कीम इंप्लीमेंट होगी। कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। तो लास्ट नोड या सेकंड लास्ट नोड, ठीक है। तो मैं इसी चीज को यहाँ से, हाँ ये हमने लिख रखा है ना, हाँ ठीक है, मेरी स्लाइड कॉपी हो रखी है, तो मैं यहाँ पे बोल दूंगा कि एस वन का नेक्स्ट, ठीक है, एस वन का नेक्स्ट और एस वन का नेक्स्ट का भी नेक्स्ट, ठीक है ना, एस वन का नेक्स्ट और हाँ मतलब एंड लगाना पड़ेगा, वही बात और लगा दोगे तो फिर वही बात है, सेगमेंटेशन फॉल्ट एंड सो उसमें फंसोगे। तो मैं इसको इधर, इसको राइट बायस हटाओ ना यहाँ से, अब तो लेफ्ट बायस हम इंप्लीमेंट कर रहे हैं। हाँ जी, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, एंड एंड एस वन का नेक्स्ट का नेक्स्ट, ठीक है।
हाँ जी, अब बताओ जरा। तो क्या क्या होगा यहाँ पे, मुझे जरा समझाओ बेटा। हम्म तो S1 का नेक्स्ट एंड एंड S1 का नेक्स्ट का नेक्स्ट तो S1 का नेक्स्ट तो वही बात है बेटा, ये तो ऑड को बताता ही है, इसमें तो कोई टेंशन ही नहीं थी हमारे को, ये ऑड को बताता ही है। और अब ये इवन को बताएगा, ठीक है? ये देखो पीछे देखो ऑड के लिए तो S1 का नेक्स्ट आई है है ना? S1 का नेक्स्ट जैसे ना लोग हम बोल देंगे कि खत्म है कहानी ऑड है। और इवन के लिए हमने S1 माना था, तब ये राइट बाय स्कीम थी। अगर अब आपने S1 का नेक्स्ट का नेक्स्ट मान रखा है मतलब सेकंड लास्ट नोड तक ही जा रहे हो दैट मींस आप लेफ़्ट बाय स्कीम इंप्लीमेंट कर रहे हो तो इवन के लिए ये था तो ये क्या हो जाएगा बेटा? लेफ़्ट बायस्ड स्कीम इंप्लीमेंट हो जाएगी। ठीक है? तो बस यहाँ से चलते रहेंगे और रिटर्न करवा देंगे। अब बताओ जरा मुझे प्रोग्राम फ़र्स्ट क्लास है या नहीं है? वही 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 बात आएगी बाउंड्री वैल्यू एनालिसिस अगर एक भी नोड ना हुई तो क्या कर रहा है, एक नोड हुई तो क्या कर रहा है एंड सो सारी फटाफट से चेकिंग करते हैं। पिछले वाला तो फ़र्स्ट क्लास चल गया था हमारा, पिछला वाला तो चल गया था, है ना? अब इसकी चेकिंग करते जरा। नो नोड हुई तो फिर क्या होगा? अगर एक भी नोड नहीं होगी तो एस वन का आप नेक्स्ट सीधा चेक कर रहे हो बेटा, फंस जाओगे, क्योंकि एस वन भी नल होगा एस भी नल होगा और एस वन का नेक्स्ट करोगे सेगमेंटेशन फॉल्ट में फंस जाओगे, बात नहीं बन रही। तो एक तरीका तो क्या है कि आप ऊपर ही लिख दो कि अगर एस वन हमारा नल है तो रिटर्न एस वन अच्छा और अगर एकमात्र नोड हुई हमारे पास लिंक लिस्ट में तो हम क्या कहेंगे एस वन का नेक्स्ट हमारे पास वही बात है नल होगा तो आप लूप तोड़ के सीधा बाहर होगे रिटर्न करा दोगे, एक नोड के लिए तो चल जाएगा ज़ीरो नोड के लिए नहीं चल रहा तो आप ऊपर एक कंडीशन डाल सकते हो कि if S one double is equal to null या if if not S one sorry if if हाँ इफ़ नॉट एस वन तो आप रिटर्न नल कर दो, ठीक है? तो मैं ऊपर ही डाल देता हूँ कंडीशन मुझे इसमें कोई दिक्कत नहीं है। इसी के ऊपर हम एक कंडीशन डाल देंगे कि S one is equal to S करते ही हम क्या लिखेंगे बेटा? If not S one if अगर एस वन नल हुआ तो हमारे को पता ना तो एस वन ही लिखो ना, है ना? या या एक एक, एक मिनट रुको, मैं पहले आराम से लिखता हूँ, ये थोड़े से कंफ्यूजन होती है, दिक्कत करती है। तो अगर एस वन ही नल हुआ है ना, हाँ, तो नॉट एस वन लिखना चाहिए था, ठीक है एकदम। तो हम क्या लिखेंगे कि if not S one, if not S one तो हम क्या कहेंगे कि रिटर्न नल, है ना, क्योंकि अगर एस वन नल हुआ तो नॉट एस वन ट्रू हो गया, तो इफ़ ट्रू हुआ तो रिटर्न नल हो जाएगा, ठीक है। आई होप आप समझ पा रहे होंगे, ठीक है जी। तो दैट्स इट. तो बस ये हमारी कंडीशन चेक होगी जीरो नोड वाली, एक नोड वाली मैंने अभी आपको चेक करके दिखा दी थी, सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है। तो मिडल निकालना हमारे को आ चुका है बेटा, लेफ्ट बायस चाहे राइट बायस तो सब हो चुका है। अच्छा, अब बचता है हमारे पास क्या, ये binary search on the link list. ये कोई बात नहीं, मैं आपको होमवर्क में देता हूँ, आप कोशिश करो इसको इंप्लीमेंट करने की कि बाइनरी सर्च कैसे इंप्लीमेंट होगी। ये बिल्कुल फालतू की बात है, आपको लग रहा होगा कि बाइनरी सर्च सिर्फ एरे पे लगती है, Linked List पे नहीं लगती, Linked List पे लगेगी। मोटी मोटी बात क्या थी, मिड निकालना हमारे को नहीं आता था, मिड निकालना मैं आपको अब सिखा चुका हूँ, बस मिड निकालना आ चुका है तो फिर Linked List बनाने, ये बाइनरी सर्च लगाने में क्या दिक्कत है तुम्हारे को, आप लगा लोगे, है ना। बस कंडीशन वही, ऑफकोर्स कंडीशन तो वही है कि Linked List हमारी सॉर्टेड होनी चाहिए, Linked List सॉर्टेड सॉर्टेड होनी चाहिए तभी चलेगा, नहीं तो नहीं चलेगा।
ठीक है आई होप आपको याद होगा, जैसे एरे सॉर्टेड होता था वैसे Linked List भी। एरे में मजा क्या था कि मिड एक झटके में निकल आता था, कांस्टेंट टाइम में निकल आता था, थीटा वन ऐसे बोलेंगे हम। मिड निकालना, बस मैं ऐसे बोलता हूँ, मिड निकालना एरे में थीटा वन काम है, है ना, क्योंकि क्योंकि वही आपको पता है अपर बाउंड प्लस में लोअर बाउंड बाय टू करके हम निकाल दिया करते थे, ठीक है ना। मतलब जैसे से जीरो से पांच तक, फालतू की बात है, मिड आपको निकालना आता है, मैं ज्यादा इसमें टेंशन नहीं देना चाहता, बस मैं इतना कहता हूँ थीटा वन। वो अगर आपको याद नहीं आ रहा तो आप बाइनरी सर्च के मेरे लेक्चर्स देखो, मैंने सारे तो पढ़ा रखे हैं आपको, है ना। तो मिड निकालना एरे में थीटा वन का हमें सिर्फ एक फॉर्मूला लगाना है, आंसर आ जाएगा। बट यहाँ पे मिड निकालना थोड़ा सा टेंशन वाला काम है Linked List में, बट निकल तो आता है, उसमें क्या दिक्कत है। अब मैं ऐसे बोलूंगा थीटा एन टाइम लगेगा उसमें, है ना, कांस्टेंट टाइम। अगर बढ़िया, अगर अगर आप वो, वो झंडू वाला एल्गोरिथम चला रहे हो, बेकार वाला, तो three N by two time लगाएगा, और अगर जो अभी मैंने एफिशिएंट एल्गोरिथम पढ़ा है वो एन बाई टू टाइम लगाएगा, बट अल्टीमेटली है तो दोनों थीटा एन ही, ठीक है ना। तो ये समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? यहाँ पे आप देखो ना, अब आपकी सिंपल भाषा में बात करूं तो एस वन का नेक्स्ट का नेक्स्ट चेक कर रहे हो एंड तो ये एन बाई टू आधे आधे तक हम जा रहे हैं, नोट्स तो हमने आधी जस्ट जस्ट देखी है ना। तो ऑफ कोर्स और कंपैरिजन की बात होगी है तो टाइम तो बेटा वही है, एसिम्प्टोटिकली अगर मैं बात करूँ तो थीटा एन टाइम ही लग रहा है, ठीक है। अच्छा जी, और पीछे वाले में जो हमने देखा था वो थ्री एन बाई टू लग गया था, मतलब दो स्कैन मारे थे, ए, एक पूरा स्कैन Linked List का और एक आधा स्कैन हमने किया था। लेकिन अब हमने क्या किया बेटा, दो दो को स्किप मार मार के आगे बढ़े, ऑफकोर्स आप समझ पा रहे होगे। तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली हमने आधी Linked List स्कैन करी है, तो इसलिए मैंने रफली लिख दिया एन बाई टू। तो एसिम्प्टोटिकली तो कोई फर्क नहीं है, दोनों थीटा एन दे रहे हैं, बट जो पुराने वाला एल्गोरिथम था वो डेढ़ स्कैन करवा रहा था और ये आधे स्कैन में दे रहा था, ऑफकोर्स ये ज्यादा एफिशिएंट है, मैथमेटिकली ज्यादा एफिशिएंट है, बट एक्चुअली देखा जाएगा तो दोनों सेम है एसिम्प्टोटिकली, ठीक है। तो मैं लिख देता हूँ पहले तो ये ये पॉइंट भी मैं आपको लिख करके समझाता हूँ। बोथ एल्गो जो भी मैंने आपको दिखाया है, both algo are asymptotically same, asymptotically same, but mathematically but mathematically second is faster, because first क्या कर रहा है 1.5 स्कैन कर रहा है Linked List का, और जो सेकंड वाला है वो 0.5 स्कैन कर रहा है Linked List को, मतलब आधी स्कैन करता है, पूरी तो देखता भी नहीं है Linked List, क्योंकि एक एक जंप मार मार के आगे बढ़ रहे थे एंड सो ऑन, ठीक है। तो टाइम की बात करूंगा तो ऑफकोर्स ये रफली बात करें तो एन बाई टू है और ये थ्री एन बाई टू है, ठीक है। I hope आप समझ पा रहे होंगे। तो मैं और ज्यादा इसमें घुस के टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता, आपको समझ में आ रहा होगा। तो दोनों का ही टाइम एक्चुअली में थीटा एन ही है, ठीक है जी। चलिए, तो that's it, इसलिए हमने यहाँ पे लिखा था। तो मिड फाइंड करना है, एरे में थीटा वन का काम है, Linked List में फाइंड करना है तो चाहे आप पुराना वाला एल्गोरिथम चला लो जो दिखाया था मैंने, वो थ्री एन बाई टू लग रहा है, और बढ़िया वाला एल्गोरिथम चलाओगे तो एन बाई टू टाइम लगाएगा, है ना। तो ये एफिशिएंट वाला है, बट फर्क वही है, आ, लगना थीटा एन नहीं है, ठीक है, बात वही है, थीटा एन लगना है। तो अगर आप मेरे से पूछोगे कि मिड फाइंडिंग का टाइम कितना है, तो आप सीधा ऐसे बोल सकते हो some constant k multiplied by n, that is nothing but your theta n time. तो कांस्टेंट के की वैल्यू कुछ भी हम लिख करके चल सकते हैं, वन बाई टू हो सकती है, थ्री बाई टू हो सकती है, एंड सो ऑन, ठीक है। और ऑफकोर्स हम कंपैरिजन से देख रहे हैं यहाँ पे और ज्यादा कुछ कर नहीं रहे हैं, ठीक है। खैर मैं और ज्यादा बोल के इसमें टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता, बस सीधी सी बात है, मिड फाइंडिंग के लिए ये होगा।
ठीक है, अब बस आपको कोड कोड लिखना और कुछ नहीं है। अब पाँच मिनट का भी काम नहीं है बेटा, कुछ भी नहीं है। जो आप बिल्कुल जो बाइनरी सर्च का कोड था एज इज कॉपी पेस्ट मार देना और मिड फंक्शन को कॉल करते रहना, ठीक है ना। बस इतना मैं छोड़ देता हूँ, होमवर्क में दे रहा हूँ। 90 क्या 99% आपका क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है ये, और अगले लेक्चर में आकर के यहीं से आगे बढ़ाऊँगा, आपको फटाफट से कोड लिख करके दिखा दूँगा बाइनरी सर्च का लिंक लिस्ट के लिए, और फिर हम लोग आगे आगे और क्वेश्चंस करेंगे लिंक लिस्ट, ठीक है। चलिए okay, thank you so much, bye bye. Video अच्छा लगा प्लीज लाइक करना, अपने फ्रेंड के साथ शेयर जरूर करना, बाय बाय।
हेलो एवरीवन, अगर आप लोगों को मेरा काम पसंद आ रहा है आप प्लीज़ वीडियोस को लाइक करते रहा करो, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर किया करो ताकि मुझे मोटिवेशन मिले, मैं और ज़्यादा से ज़्यादा काम कर सकूँ आप लोगों के लिए। और अगर आप मुझे डोनेशंस देना चाहते हो तो क्यूआर कोड आपको मिल जाएगा आप चैनल बैनर पे राइट हैंड साइड में ऊपर टॉप राइट में, अगर आप कंप्यूटर पे देख रहे हो तो टॉप राइट कॉर्नर में मिल जाएगा, नहीं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप उस लिंक पे क्लिक करके डोनेशन जो भी देना चाहो वो दे सकते हो। डाउट्स की बहुत प्रॉब्लम रहती है स्टूडेंट्स को कि रियल टाइम डाउट्स हम सॉल्व नहीं कर पाते फटाफट से, जैसे चाहे आप पेड कोचिंग में हो चाहे आप फ्री पढ़ रहे हो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। आप जहाँ से भी कुछ भी पढ़ रहे हो मुझे इसमें दिक्कत नहीं है। आप मेरा टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वहाँ पे आपके जो भी डाउट्स हैं आप पूछ सकते हो। बहुत ज़्यादा एक्टिव ग्रुप है, बहुत सारे स्टूडेंट्स एक्टिव रहते हैं ग्रुप में, फटाफट से आपको रिप्लाई मिल जाएगा। लेकिन और अगर आप और ज़्यादा मैनेज्ड वे में चलना चाहते हो, बहुत अच्छे से प्रॉपर मैनेज तरीके से कि डाउट्स अलग अलग हो, हम जैसे टीओसी का अलग चैनल हो, कंपाइलर का अलग चैनल हो, डिजिटल का अलग चैनल हो एंड सो ऑन, तो अलग चैनल वाइज चैनल हमने बना रखा है। बहुत अच्छा सा डिस्कॉर्ड सर्वर हमने मेंटेन किया है, है ना, एक स्टूडेंट ने बना करके दिया था, तो आप उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सब कुछ फ्री है भैया ना, मैं किसी चीज के लिए पैसे चार्ज नहीं करता हूँ, everything is free of cost. Donation देना चाहते हो आप मोस्ट वेलकम, आप दे सकते हो, बट ये सब चीजें मैं आप लोगों के लिए लाइफ टाइम फ्री रखूंगा। डिस्कॉर्ड सर्वर हो गया, टेलीग्राम चैनल हो गया और मेरा YouTube चैनल हो गया, everything will be free of cost. मैं अपने मुंह से कभी कुछ नहीं मांगूंगा आपसे, ठीक है। आप जो देना चाहते हो आप वो मुझे दे सकते हो। Okay, thank you so much, bye bye.